फ्रेंड्स, रामायण के पात्रों से हमारे यहाँ बच्चा बच्चा परिचित है। इसका कारण यह है कि हर व्यक्ति के मन में विचार, रुचि को मोहने वाली अनेक कथाएं इसमें बसी है। ऐसी ही कथा है श्री राम के वनवास के समय पत्थर की शिला पर पैर पड़ने से उसका जीवित स्त्री में बदल जाना। यही देवी अहिल्या थी जो भगवान राम के चरण स्पर्श से श्राप मुक्त हुई थी। लेकिन दोस्तों, प्रश्न यह उठता है कि अहिल्या को श्राप क्यों मिला, वे पत्थर की शिला कैसे बन गई थी। भारतीय पौराणिक कथाओं की एक विशेषता यह भी है, एक कहानी में दूसरी कहानी मिलकर एक कड़ी बनाती जाती है। अहिल्या की कहानी भी कुछ इसी तरह की है। आइए दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बतलाते हैं। बतला रहे हैं आज के अपने इस वीडियो में देवी अहिल्या की अनोखी कथा। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई देरी किए हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, भारतीय पौराणिक कथा संसार के अनुसार देवी अहिल्या महर्षि गौतम ऋषि की पत्नी थी। ज्ञान में अनुपम अहिल्या स्वर्गिक रूप गुणों से संपन्न थी। अपने अतुलनीय सौंदर्य, सरलता के कारण वे अपने पति की प्रिया थी। इसके साथ ही वे अपने पति के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित थी, इसलिए उन्हें sati ahilya के नाम से भी जाना जाता था। दोनों ही पति पत्नी धर्म का पालन करते हुए प्रेम रस से परिपूर्ण दाम्पत्य जीवन का निर्वहन कर रहे थे। ऐसे अद्भुत प्रेम को अचानक एक दिन बुरी नजर लग गई। दोस्तों, यह बुरी नजर थी देवराज इंद्र की, जो अहिल्या के सौंदर्य पर आसक्त होकर उनका प्रेम पाने के लिए ललायित हो उठा। दोस्तों, इंद्र को महर्षि गौतम की दैवीय शक्तियों और सामर्थ्य का ज्ञान था। इसके साथ ही वह अहिल्या के पतिनिष्ठ होने के सत्य से भी परिचित था। इंद्र के पास इन शक्तियों से पार पाने का सामर्थ्य नहीं था, पर वह अहिल्या को भूलना भी नहीं चाहते थे। वह स्वयं को संयमित कर सही अवसर की प्रतीक्षा करने लगे। समय अपनी गति से चलता रहा और एक दिन महर्षि गौतम ने देवी अहिल्या से कहा कि उन्हें एक विशेष सिद्धि की प्राप्ति के लिए कम से कम छह माह तक वन में एकांतवास में तपस्या करने जाना है। अहिल्या ने उन्हें सहमति देते हुए उनकी प्रतीक्षा करने की बात कहकर उन्हें विदा कर दिया। इंद्र बस ऐसे ही एक अवसर की प्रतीक्षा जाने कब से कर रहा था। ऋषि के जाते ही वह महर्षि गौतम के वेश धारण कर अहिल्या के पास पहुंच गया। पति को वापस देख जब अहिल्या चौकी तो उसने प्रेम जताते हुए कहा कि उनके सौंदर्य पास ने वन में जाना असंभव बना दिया, इसलिए वे अपनी तपस्या का विचार छोड़ वापस आ गए हैं। पति की बात सुनकर अहिल्या का मन मयूर नाच उठा और वे दोनों पहले से भी अधिक प्रेम से जीवन का आनंद लेने लगे। देखते ही देखते छह माह का समय बीत गया और एक दिन देवी अहिल्या ने सुबह सवेरे अपने आंगन में अपने पति की चिर परिचित पुकार सुनी, जबकि ऋषि का रूप धरे इंद्र तब तक सो ही रहे थे।
एक पल में ही अहिल्या को अनर्थ का ज्ञान हो गया। महर्षि गौतम को सामने पाकर अहिल्या पत्ते की तरह कांपते हुए उनके चरणों में गिर पड़ी। तब तक इंद्र को भी ऋषि के आने का भान हो गया था, तो बिना देरी किए वह वहां से भाग निकला। अहिल्या से सारा वृतांत जान गौतम ऋषि क्रोध से भर उठे और तुरंत ही उन्होंने श्राप दे दिया कि जिस स्त्री को अपने पति के स्पर्श का भान न हुआ वह जीवित नहीं हो सकती। तन और मन से पत्थर की तरह कठोर व्यवहार किया है तुमने, तो तू भी पत्थर की ही हो जाएगी। गौतम ऋषि के श्राप और अपनी अज्ञानता से निराश देवी अहिल्या ने तब अपने पति को रोते हुए समझाया कि आप इतनी दिव्य शक्तियों से संपन्न हैं, आप मुझे अकेला छोड़कर गए और बीते छह महीने में आपको एक बार भी अभ्यास न हुआ कि मेरे साथ कोई छल कर रहा है, तो मैं एक साधारण स्त्री हूँ, मैंने तो अनजाने में अपराध किया है, भले ही मैं पराये पुरुष के साथ रही हूँ, पर मेरा मन पवित्र है, क्योंकि उस पुरुष को मैंने आप यानी अपना पति जानकर ही अपनाया था। तन और मन दोनों से ही मैं अपने पति के ही साथ थी। अहिल्या की बात सुनकर गौतम ऋषि उनसे सहमत हुए और कहा कि अब तो श्राप दिया जा चुका है, उसे वापस नहीं लिया जा सकता, किंतु त्रेता युग में भगवान श्री हरि विष्णु श्री राम के रूप में अवतार लेंगे और वनवास के दौरान तुम्हें चरण से स्पर्श करेंगे, उनके स्पर्श से ही तुम्हारा पाप धुलेगा और तुम वापस अपने स्त्री रूप को प्राप्त करोगी। गौतम ऋषि के श्राप को धारण करते हुए देवी अहिल्या उसी समय पत्थर की शिला बन गई और घोर प्रतीक्षा के बाद भगवान श्री राम के पावन चरणों के स्पर्श से वह पुनः स्त्री के रूप में प्रकट हुई। तो दोस्तों, यह थी कथा देवी अहिल्या से जुड़ी हुई। दोस्तों, देवी अहिल्या से जुड़ी हुई रामायण में एक और कथा है जिसके बारे में हम अपने आने वाले एक और वीडियो में बताएंगे। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स, आज का हमारा यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही धर्म और इतिहास से जुड़े हुए ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।